दुनिया भर में हर साल लाखो मौते मादा मच्छ औ एनुपिलर के काटने से होने वाले मलेरिया रोक से होती है लेकिन आज हम दवाओं के जरिये आसानी से इस बिमारी से निजात पा लेते हैं आपको बता दे कि एनोफिलर मच्छ के काटने से मलेरिया होता है इसकी खोज भारत में जन में रुनाल्ड रोस ने आज से ठीक 78 वर्ष पहले कोलकाता के एक अस्पताल में आज ही के दिन यानि 20 अगस 1944 को की थी आए जानते हैं इनसे जुड़ी खास बाते डॉक्टर रुनाल्ड रोस का जन भारत के अलमोला जीले में हुआ था स्कूली सिक्षा खतम करने के बाद उन्होंने पिता के दबाव में आकर लंडन के सेंट बर्थोलोमियो मेडिकल स्कूल में प्रवेश लिया अपनी मेडिकल सिक्षा पूरी होने के बाद वे इंडियन मेडिकल सर्विस की प्रवेश परिक्षा में बैठे लेकिंग ना काम रहे उन्होंने हार ना मानते हुए फिर अगले साल परिक्षा दी जिसमें वे 24 वे छात्रों में से 70 वे नमबर पर आये फिर आर्मी मेडिकल स्कूल में चार महिने की ट्रेनिंग के बाद उन्होंने इंडियन मेडिकल सर्विस में एड्मिशन लेकर अपने पिता का सपना पूरा किया डॉक्टर रोस की जादा तर्जिम्यदारी मलेरिया पिरिक्षा निकों का इलाज करने की थी इसी दोरान उन्होंने देखा कि इलाज के बाद रोगी ठीक तो हो जाते थे लेकिन मलेरिया इतना घातक था कि उसकी वज़ा से लोगों की मौद जादा होना शुरू हो गई सल 1889 में वो दुबारा भारत लोटे और मलेरिया पर थ्योरी बनाए उनके पास बुखार का कोई भी रोगी आता था तो वो उसका खून का सेंपल रख लेते थे फिर उसी सेंपल का घंटो माइक्रोस्कोप की नीचे रखकर अध्यन करते वो खुद एक बार मलेरिया का शिकार हो गए इसके बावजूत वो नहीं रुके और 1000 मच्छडों का डि इसी थियोरी को सिद्ध कर दिया इसी खोज के लिए डॉक्टर रुनाल्ड रॉस को 1902 में शरीर क्रिया विज्ञान और चिकित्सा के लिए नोबल प्राइस दिया गया ऐसे ही आपके काम की ज्ञान की और रोचक खबरों के लिए तिरंदास.com से जुड़े रहिए साथ ही हमारे यूटिब चैनल तिरंदास को सब्सक्राइब कीजे और हमारे फेस्बुक पेज तिरंदास को फॉलो कीजे इन सभी के लिंक्स हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है